पांच महीने बाद फिर शुरू हुई जनसुन वाई कलेक्टर ने सुनी समस्चाएं आपको बता दे कि करोना वाइरस के बढ़ते मामलों के चलते बंद हुई जनसुन वाई एक बार फिर शुरू हो गई है मंगलवार को कलेक्टर के समक्ष पंचान नवे लोगों ने अपनी समस्चाओं को रखा जिसमें रीवा कलेक्टर डॉक्टर इलाय राजा की द्वारा मौके पर तीन मामलों का निराकरण भी किया गया जिसमें शिकायत करता विजय साकेत के पैर में अग्यात कारणों से सूजन रहती थी जिसे मौके पर सीय मचोर डॉक्टर बील मिश्रो द्वारा जाच की गई तथा इस दोरान कलेक्टर के द्वारा तीन हजार रुपे की आर्थिक मदद भी उन्हें दिलाई गई इसी प्रकार गढ़ निवासी जैन्वल अबदीन कैंसर की समस्या से पीडित हैं जिनें आयुष्मान योजना के अंतर गतलाब दिलाया जाने की पेशकस की गई वहीं तकिया निवासी मुहम्मद सद्दाम के 6 वर्सी बालक का अधार कार्ड भी मौके पर वनवाने की प्रक्रिया पूरी की गई आपको बता दे कि करोना काल में कई प्रशास्नी कारियों पर लगाम लगाई गई थी जिसमें भीड एक साथ एकस्तान पर इकठा होती थी जन सुनवाई भी कुछ ऐसा ही होता था जहां पर लोग अपनी समस्याओं को लेकर एक साथ इकठा होते थे करोना के खतरे के चलते जंसण वाई को अप्रायल माह में बंद कर दिया गया था जिसके बाद आज फिर जंसण वाई की प्रक्रिया शुरू की गई आपको बता दे कि जिला कलेक्टर समय जिले के प्रशासनी गणकरों के दौरा आज लोगों की समस्याओं को सुनते हुए उसका निराकरण किया गया मंगलवार को पंचान नवे लोगों ने अपनी समस्याओं जिला कलेक्टर के समख्ष रखी जिसके बाद कलेक्टर द्वारा उनके निराकरण करने की बात के हम आपको बताते कि कलेक्टर रिवा द्वारा करोना काल में भी लोगों की समस्याओं का निराकरण यथा संभोग किया जाता रहा है आज ये सुनते हैं रिवा कलेक्टर डॉक्टर इलाईया राजा की से प्राप जानकारी के अंशुरू हुई है इतनी भीड लगी हुई है क्या कैसे सुनवाई होती है इसे लगादर जनसुनवाई हो रही थी बड़ इस आशन दोरह निर्देशित करने के पाद एक विदिवत सभी विपाग खादिगारी के साथ है जनसुनवाई आज शुरू हुआ है उसमें काफी सारा जमीन रिलेटेल समश्या है इसलिए वह अभी लेक है सुदार के बहुं स सुदार है रगबा में सुदार है क्लेरिकल एरर के कार है उसका है उसके साथ साथ कुछ लोगों का आवास की संबंदी तरह डिमांड आई इमिडियेटली जिल्ला पंजायित के माधियम से चिक करके उनकी क्रम कौन सी है प्रशानमंद्री आवास के वह बताए गया है कुछ लोगों को आर्थिक मदद भी है ना मतलब हाज जन्सुनाय के माधियम से किये हैं मतलब एक रतिकती नजार उके हैं हम लोग रेक्रांस से रिक्सा चला चलागता उनको पैर में प्राबलम था उनको मदद किये हैं और दो ऐसे केसे से कोविन में उनका मुर्टी हो गई है उ इसके माधियम से आईसे दो बच्चे को दोजार दोजार हर महीने के साफ से पुरा एक साल का एना एक डिसांशन की ओजना वो भी एना किये है और भी विविन अबरकार का अप्लिकेशन साहें तर आम तोर पर जादा देखा किया सी एम हेल्प लाइन से सिकायत आती हैं और में का Ensuite में सारा माधियम से चायत बालड प्रफिंदाशन संपवर नहीं और ना एस चाहिए काई है नखर तर्मीन अच्शा चीजए के दरब फुश्य नहीं किया गया है तो लगातर हम लोग अफिल करते है कि कौन्ची चीज़ान के माधियम से सकता है कि तहसील की लोग यहां पर आते हैं ज्यादतर तो क्या तहसील पर इस तरह पर सुनवाई नहीं हो सकती है यह लोग किराय बाड़ा लगा के राते हैं हम लोग नीचे भी आज सभी जगा डायरेक्ट करेंगे कि सभी सब्डिविशन में भी एना सब्डिविशनल आफिसर के सा हो और करना भी चाहिए मतलब उसका और बेपसित के से कर सकते हैं सो ते ते के लिए दसल से यहां लोग है ना कम से कम लोग आए उसको पर आपना है